दोस्तों नमस्कार, iTi technical course YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों DC Generator की रेगुलर नोट्स की तैयारी करा रहे हैं। अभी तक मैंने छः से सात वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं। कंप्लीट हमारे DC Generator की जो हाथ से लिखी गई नोट्स है उसी की वीडियो बना रहे हैं। अब उसी का आगे का वीडियो है Commutation. नेक्स्ट टॉपिक है Commutation. अब हम देखेंगे Commutation का परिभाषा और आगे बढ़ेंगे इसी नोट से। ये दोस्तों चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों को शेयर ज़रूर करना। देखिए Commutation की परिभाषा ये बोल रही है, जब एक कार्बन ब्रुश दो सेगमेंटों को स्पर्श करता है तो उससे जुड़ी आर्मेचर कॉइल शॉर्ट सर्किट हो जाती है। तो शॉर्ट सर्किट से पूर्व, शॉर्ट सर्किट के समय तथा शॉर्ट सर्किट के बाद धारा की दिशा होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है, उसी को बोलते हैं Commutation, विनिमय। यही बोला है कि जब एक कार्बन ब्रुश दो सेगमेंटों को स्पर्श करता है तो उससे जुड़ी आर्मेचर जो कॉयल होती है, आर्मेचर पे जो कॉयल होती है शॉर्ट सर्किट हो जाती है। तो शॉर्ट सर्किट से पहले, शॉर्ट सर्किट के समय तथा शॉर्ट सर्किट के बाद धारा की दिशा में होने वाला परिवर्तन ही Commutation कहलाता है। यानी जो शॉर्ट सर्किट के पहले जो करंट थी, जिस टाइम पे शॉर्ट सर्किट हुआ उसका करंट, और शॉर्ट सर्किट करंट के वो शॉर्ट सर्किट के बाद जो करंट का मान परिवर्तन हुआ उसी को हम लोग Commutation विनिमय कहते हैं। अगली परिभाषा देख लेना। जब एक कार्बन ब्रुश द्वारा दो सेगमेंटों को स्पर्श किया जाता है तो क्या प्रभाव पड़ेगा? इसका राइट, आर्मेचर कॉयल शॉर्ट हो जाएगी, सेगमेंट भी शॉर्ट हो जाएगी, यानी शॉर्ट हो जाती है। दोस्तों नोट कैसी लग रही है? यदि अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करना, कोई भी दिक्कत हो नोट्स में ज़रूर कमेंट करके बताना। अगला क्वेश्चन है, आर्मेचर कॉयल के शॉर्ट सर्किट होने से क्या प्रभाव पड़ेगा? जब आर्मेचर की कॉइलें शॉर्ट सर्किट हो जाती हैं उस टाइम पे आर्मेचर कॉइल की धारा में परिवर्तन होने लगता है। जब हमारी आर्मेचर के कॉइल शॉर्ट होंगी तो आर्मेचर के धारा में भी परिवर्तन होगा। नेक्स्ट है, कम्यूटेटर में स्पार्किंग का कारण क्या है? कम्यूटेटर है उसमें जो स्पार्किंग है उसका कारण यह है कि Commutation तथा आर्मेचर कॉइल के विद्युत धारा की दिशा में परिवर्तन होगा। Commutation तथा आर्मेचर कॉइल के विद्युत धारा की दिशा में परिवर्तन होगा। नेक्स्ट है, आर्मेचर कॉइल की धारा में होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है? जो आर्मेचर कॉइल की जो धारा होती है उसमें जो परिवर्तन होता है वही होता है Commutation. आर्मेचर कॉइल की धारा में जो आर्मेचर की कॉइल होती है उसके धारा में जो परिवर्तन होने वाला Commutation कहलाता है।
अगला है आर्मेचर कॉइल में धारा के मान में परिवर्तन कब कब होता है। जो आर्मेचर होती है हमारे DC Generator में, जो आर्मेचर का धारा है, धारा का मान कब कब परिवर्तन होता है? शॉर्ट सर्किट से पहले, शॉर्ट सर्किट के समय तथा शॉर्ट सर्किट के बाद। तीन टाइप हमारे तीन टाइम में आर्मेचर की धारा परिवर्तित होती है। शॉर्ट सर्किट के टाइम पे, शॉर्ट सर्किट के पहले, शॉर्ट सर्किट के बाद, तीनों टाइम पे आर्मेचर धारा का मान बदलता है। आगे है आर्मेचर जिस कॉइल में धारा का मान परिवर्तन होता है उस कॉइल में पैदा होता है स्टैटिक ईएमएफ। आर्मेचर की जिस कॉइल में जो जिस कॉइल पे धारा का मान परिवर्तन होता है उसमें जो ईएमएफ उत्पन्न होता है वो ईएमएफ स्टैटिक ईएमएफ कहलाता है। अब आ रहा है कम्यूटेशन मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, सबको मालूम होगा, rough commutation, smooth commutation. Commutation दो प्रकार के होते हैं। आर्मेचर धारा में परिवर्तन यदि तीव्रता से होता है उसे कहते हैं रफ कम्यूटेशन। यानी जो आर्मेचर धारा होती है, आर्मेचर धारा जो परिवर्तित तीव्रता से हो रही है उसे रफ कम्यूटेशन कहेंगे। आर्मेचर धारा में परिवर्तन यदि धीरे धीरे होता है उसे स्मूथ कम्यूटेशन कहते हैं। रफ कम्यूटेशन यानी जो आर्मेचर धारा जल्दी परिवर्तित हो रही है तो उसे रफ कम्यूटेशन, यदि आर्मेचर धारा धीरे धीरे परिवर्तित हो रही है तो उसे स्मूथ कम्यूटेशन कहेंगे। जनित्र में यानी जनरेटर में कम्यूटेशन किस प्रकार का होना चाहिए? जो जनरेटर है उसमें स्मूथ कम्यूटेशन होना चाहिए। क्या जनरेटर में कम्यूटेशन के नष्ट शून्य किया जा सकता? नहीं, थोड़ा बहुत तो कम्यूटेशन रहेगा ही रहेगा, भले हम कितना भी कम कर लें। अब आता है जनरेटर में कम्यूटेशन होता है तो क्या प्रभाव पड़ेगा। यदि हमारे जनरेटरों में कम्यूटेशन होता है तो कम्यूटेशन होने के कारण प्रभाव क्या पड़ता है? पहला प्रभाव है स्पार्किंग होगी। दूसरा है कि आर्मेचर वाइंडिंग तथा कम्यूटेटर के बीच लगा सोल्डरिंग जॉइंट खुल सकता है। तीसरा नंबर है स्पार्किंग के कारण कम्यूटेटर सेगमेंट पर गड्ढे हो सकते हैं। नेक्स्ट है कम्यूटेटर सेगमेंट पर कार्बन जम जाने के कारण बुश लगातार उछल मारेगा, जिससे स्पार्किंग और बढ़ जाती है। यानी कम्यूटेशन होने के कारण चार लॉसेस होते हैं हमारे जनरेटर में। यदि कम्यूटेशन बढ़ेगा तो स्पार्किंग होगी। दूसरा नंबर बोल रहा है कि आर्मेचर वाइंडिंग तथा कम्यूटेटर के बीच लगा सोल्डरिंग जॉइंट खुल सकता है स्पार्किंग के कारण या कम्यूटेशन के कारण बोल सकते हैं। तीसरा नंबर बोल रहा है कि स्पार्किंग के कारण कम्यूटेटर सेगमेंट पर गड्ढे हो जाते हैं। चौथा बोल रहा है कम्यूटेटर सेगमेंट पर कार्बन जब जाने के कारण हमारे जो कार्बन ब्रुश है तो उछल उछल के चलेंगे, यानी सट के नहीं चलेंगे, जिसके कारण हमारे स्पार्किंग और बढ़ जाती है।
कम्यूटो कम्यूटेशन को कम करने के लिए हम लोग क्या विधियां यूज करते हैं वही जानेंगे। पहली विधि है कि उच्च प्रतिरोध वाले ब्रुश प्रयोग करेंगे। यदि कम्यूटेशन को कम करना है तो हाई प्रतिरोध वाले ब्रुश को यूज करेंगे। दूसरा नंबर बोल रहा है कि आर्मेचर कॉयल के टर्मिनल पर उच्च प्रतिरोध तार प्रयोग करेंगे। जो आर्मेचर कॉयल होती है, आर्मेचर कॉयल के टर्मिनल पर हाई प्रतिरोध वाला तार यूज करेंगे। तीसरा नंबर बोला है इंटरपोल बाइंडिंग करके। इंटरपोल बाइंडिंग करके भी हम कम्यूटेशन का मान कम कर सकते हैं। पहला देख लेते हैं इंटरपोल बाइंडिंग। अब आते हैं इंटरपोल बाइंडिंग जनरेटर पे। देखिए मेन पोल होता है एक इंटरपोल छोटे छोटे मेन पोल के समान ही, यानी मेन पोल की जो जितनी संख्या होती है उतनी संख्या इंटरपोल की होती है। मेन पोल के सीरीज पे लगा के हम लोग इंटरपोल का स्पार्किंग कम कर सकते हैं। ये आ जाइए, मुख्य पोलों के बीच स्थापित छोटे आकार के पोल क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं इंटरपोल। मेन पोल होता है, मेन पोल के बीच छोटे छोटे इंटरपोल यूज किए जाते हैं, उसी को बोलते हैं इंटरपोल। ये देखिए चार इसमें भी हैं, चार ये इंटरपोल हैं और चार ये मेन पोल हैं। अगला बोल रहा है DC Generator में इंटरपोल लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य ये है कि कम्यूटेशन को कम करने के लिए ही हम लोग इंटरपोल को यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है DC Generator में इंटरपोल की संख्या कितनी रखी जाती है? मुख्य पोलों की संख्या के बराबर। जो DC Generator होती है उसमें जो इंटरपोल होता है मेन पोल की संख्या के बराबर ही इंटरपोल रखे जाते हैं। अगला है इंटरपोल बाइंडिंग में लपेटों की संख्या कितनी होती है? मुख्य पोल बाइंडिंग के एक बटे तीन परसेंटेज लपेट की संख्या होती है। अगला है इंटरपोल की ध्रुवता किस प्रकार होती है? आर्मेचर के घूमने की दिशा में आगे आने वाले मुख्य पोल की ध्रुवता के समान होती है। नेक्स्ट है इंटरपोल बाइंडिंग को जोड़ा जाता है आर्मेचर या सीरीज बाइंडिंग की श्रेणी क्रम पे। जो इंटरपोल होता है इंटरपोल बाइंडिंग को हमेशा आर्मेचर या सीरीज बाइंडिंग के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। इंटरपोल बाइंडिंग के सिरों को अंग्रेजी के किस अक्षर द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? इंटरपोल जो होता है अंग्रेजी के बी वन बी टू के अक्षर के द्वारा व्यक्त किया जाता है, प्रदर्शित किया जाता है।
नेक्स्ट है, इंटरपोल बाइंडिंग कैसी बनाई जाती है? मोटे तार कम टर्न की इंटरपोल बाइंडिंग बनाई जाती है। सेकंड नंबर है, इंटरपोल बाइंडिंग का प्रतिरोध क्या होता है? इंटरपोल जो बाइंडिंग होता है उसका जो रेजिस्टेंस होता है कम होता है मेन पोल की अपेक्षा। आर्मेचर रिएक्शन दिखा रहा है, आर्मेचर रिएक्शन पे दो पोल दिखा रहे हैं, एन और एस पोल। ये जीएनए है, ये एमएनए है। नो लोड, अभी यहाँ पे हमें आपको दिख रहा है नो लोड। जैसे जैसे स्पार्किंग बढ़ती है, जैसे जैसे स्पार्किंग बढ़ती है तो जीएनए है एक पोल, एक एमएनए है मैग्नेटिक फ्लक्स। हम इसको शिफ्ट कर देते हैं जीएनए से एमएनए की ओर और, और रोटर आर्मेचर के घूमने की दिशा की ओर, घूमने की दिशा की ओर ही हम लोग जीएनए से एमएनए की ओर शिफ्ट कर देते हैं, जिसके कारण स्पार्किंग कम हो जाती है। एमएनए का मतलब होता है मैग्नेटिक नेचुरल एक्सिस यानी चुंबकीय उदासीन अक्ष, जीएनए का होता है ज्योमेट्रिक नेचुरल एक्सिस यानी ज्यामितीय उदासीन अक्ष। आईपीएल का होता है कि लीडिंग नहीं, एलपीटी का होता है लीडिंग पोल टर्मिनल यानी अग्र ध्रुव सिरा, टीपीटी का होता है ट्रेलिंग पोल टिप। आगे है आर्मेचर बाइंडिंग द्वारा स्थापित चुंबकीय फ्लक्स का मुख्य फील्ड फ्लक्स पर पड़ने वाला प्रभाव क्या कहलाता है? वो होता है आर्मेचर रिएक्शन। आर्मेचर रिएक्शन वो होता है आर्मेचर बाइंडिंग द्वारा स्थापित चुंबकीय फ्लक्स, जो मेन फ्लक्स होता है उसी पर कुछ प्रभाव पड़ता है, उसी को बोलते हैं आर्मेचर रिएक्शन। दो फ्लक्स आपस में भिड़ जाते हैं, उसी को ही बोलते हैं आर्मेचर रिएक्शन। आर्मेचर रिएक्शन द्वारा जनरेटर में कितने प्रभाव पड़ते हैं? दो प्रभाव पड़ते हैं। पहला है क्रॉस मैग्नेटिक इफेक्ट यानी चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव, प्रतिचुंबकन प्रभाव। दूसरा है डेमैग्नेटाइज्म इफेक्ट यानी विचुंबकन प्रभाव, आचुंबकन प्रभाव। दो हमारे आर्मेचर रिएक्शन के प्रभाव होते हैं। पहला है क्रॉस मैग्नेटिक इफेक्ट, दूसरा है demagnetic effect. Cross magnetic effect होता है चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव या प्रतिचुंबकन प्रभाव भी बोल सकते हैं हम उसको। नेक्स्ट है आर्मेचर के घूमने की दिशा में आगे आने वाला पोल को सिरा क्या कहलाता है? अग्र पोल सिरा। यानी जो आर्मेचर के घूमने की दिशा के आगे आता है पोल, उसी को हम लोग उसको अग्र पोल सिरा बोलते हैं, या लीडिंग पोल बोल सकते हो, या terminal, LPT leading pole terminal.
अगला है, आर्मेचर के घूमने की दिशा में पीछे की तरफ रहने वाला सिरा क्या कहलाता है? उसको हम लोग बोलेंगे पश्च पोल सिरा यानी टेलिंग पोल टिप, या टर्मिनल भी बोल सकते हो, टिप भी बोल सकते हो। आगे है, सामान्य अवस्था पे जी एन ए व एम एन ए होता है एक ही दिशा में। जब हमारा मोटर या जनरेटर सामान्य अवस्था पे होता है तो उस टाइम पे जी एन ए और एम एन ए दोनों एक ही दिशा में होते हैं। नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर में आर्मेचर रिएक्शन प्रभाव कब होता है? जब जनरेटर को लोड पर लगाया जाता है। डीसी जो जनरेटर होता है तो आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव पड़ता है जब हमारा जनरेटर लोड पर पड़ लगाया जाता है उस टाइम पे आर्मेचर रिएक्शन प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है, डीसी जनरेटर में चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव से एम एन ए किस दिशा में खिसक जाता है? जो हमारा एम एन ए है वो हो आर्मेचर के घूमने की दिशा में थोड़ा सा आगे शिफ्ट हो जाता है, खिसक जाता है, जिसके कारण हमारा स्पार्किंग कम होता है। नेक्स्ट है, चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव होने से कौन सा सिरा अधिक शक्तिशाली हो जाता है? यदि आर्मेचर रिएक्शन बोले या चुंबकीय प्रभाव बोले, सबसे ज़्यादा हमारा फर्स्ट पोल सिरा, टेलिंग पोल टिप ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है। नेक्स्ट है, चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव होने से कौन सा सिरा कमज़ोर हो जाता है? चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव होने से अग्र पोल सिरा, लीडिंग पोल टर्मिनल एलपीटी कमज़ोर हो जाता है। नेक्स्ट है, चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव होने से कौन खिसक जाता है? एम एन ए खिसक जाता है। जो एम एन ए होता है वो खिसक जाता है। नेक्स्ट है, जी एन ए व एम एन ए अलग अलग होने से जनरेटर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जी एन ए और एम एन ए से जनरेटर पूर्ण आउटपुट नहीं देगा। ये दोनों प्रभाव होने से हमारा जो जनरेटर है आउटपुट देने में विफल रहेगा, अच्छे से काम नहीं करेगा।